आज की वीडियो में देखने वाले हैं गोरखपुर उनिवस्टी के स्टूडेंटों के लिए most important लेकिया है BSC Second Year के Botany का Second Paper है, First Paper पहले से upload कर रहा हैं, आपने वीडियो नहीं देखिये हैं तो मैंने Link Discription Box में दे रखा है, जाएए, बहां लेका होगा BSC First, Second, Third Year ठीक है, 2022 में आने वाले कोशन, इस तरीके से Link Discription Box में, जाएए, नीचे उस पर Link पर टच करेंगे तो आपको सारे BSC के मिल जाएंगे, जो BA वाले स्टूडेंट है, BA वाले पर टच करेंगे, B.com बाले हैं, B.com बारे पर तो यहाँ गोरखपुर उनिवस्टी के लिए, बहुत अच्छे नमबल आ सकते हो, बहुत अच्छे, ठीक है तो आप आज के बाद वो पढ़ो जो आपके पेपर में आ रहा है, वो मत पढ़ो जो पेपर में नहीं पूछ रहा है तो पेपर में छपने वाले कोशन है, इस तरीके से आप समझ लीज़े, यही कोशन पेपर में आएंगे, इससे वाहर कुछ नहीं पढ़ना पहले मैं question भो भो बताऊंगा जो most most important है ठीक है most important आपके लिए क्या है very very important वाला ये पढ़ना ही पढ़ना है 100% ये paper में छपेंगे बाकी एक दो question extra बता दूँगा जो आपके गलती से अत्वा में आ जाता है ना तो आप उस question को बना के चले आओ ठीक है तो फटा फट पहले तो question पे log करो अपने book notes guess paper जुससे भी आप त्यारी कर रहे है उसको open करिए और जो-जो question मैं आपको बता रहो उन question उपर tick लगा लीजे सबसे पहले हम question को देखेंगे किंद्रक कोस का देखो ये वाला most important है याद रखना किंद्रक की सरचना ठीक है तो किंद्रक जो nucleus के structure है उसके बारे में और chromosomes मलब गुरसूत्र के बारे में most important है एक question यही सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो पूछा जाता है gene की introduction of gene मतलब कि आपको बताना है gene की onion किरिया है कौन कौन सी होती है ठीक है introduction आपको बताना होता है वहीं आपको बता दो ठीक है तो आपको gene की onion किरिया है और introduction मलब gene क्या क्या किरिया करता है ठीक है उसके बाद में आपको यह question टिक लगा लिए तीन question के लिए हो गए चलो उसके बाद में आता है cell devization अब कोस का विभाजन से बोलते हैं अब कोस का विभाजन दो टाइप का होता है यहां नहीं को आप अच्छी तरीके से पढ़ेंगे इस से बाहर कुछ नहीं जाएगा पहले बनश्ट बता रहा हो उसके बाद में तो यह कोशन देखो आज वो पढ़ना है आज की बाद जो पेपर में देने वाले हो 2022 का कि जो पेपर में छपरा है वही पढ़ो फालतु कुछ मत पढ़ो ठीक है उसके बाद में आपको देखो हाइट्रो जो हाइट्रोफाइट्स है जिसे कह सकते हैं जलोदित्व और मरोदि मैंडल के तीनों को अपढ़ेंगे मेंडलके तीनों पढ़ेंगे जो जो कोशन पेपर में आपको दिखा रहो क्यस्ट बीकोशन अच्ट तंदर होता है जो होती है इस सिस्टम के अंतकत आती है जीवों आपनी करता है परसपर क्रिया करता है वो एको सिस्टम के अंतकत रखा जाता है तो वो आप देखेंगे जीवों के परसपर क्रिया के बारे में एक अब धार्ना दे गई थे जिसे कहते हैं सीमेक्स CMAX की अबधारना, concept of CMAX इस तरीके से concept आपसे पूछा गा तो इस question को आप ध्यान से रगे CMAX की अबधारना, मतलब concept of CMAX क्या होता है, अब इसको बढ़के आएंगे बहीं आपको देखो परिस्तिक देखें जो ecosystem पढ़ेंगे तो ecosystem में इस तरीके से भी question पूछेगा कि मरोधित्वे की परिस्तिकी, जो परिस्तिकी है ecosystem है, उसको आपको अनुकुलन की बारे बता दना है इस तरीके से आपसे question पूछेगा, लेकिन आप simple तरीके से पूछ सकता है कि गुरसूत बितपन क्या होता है, गुरसूत्डरी बितपन, याद रखना , यह बहुत जादь Ouch है अप इसको पढ़ेंगे गुरसूत्रे से कई कि तरकारे कह सुक्लाइब होते हैं जसे कि भीश्तिक गुर्मुसम्स होता है उसकी बार में पढ़ने की बाद में देखो सबसे ज्यादा most important carbon चक्र और nitrogen चक्र यहां से एक चक्र आप से पूचाएगा दूनों चक्र को पढ़के जाईएगा और बहीं आप से देखो एक पूचेगा polyplides जो polyplides होते हैं उनके जैबिक विकास का महत्व किस तरीके से होता है तो polyplides के बारे में पढ़ेंगे of implant ठीक है तो यह आप देखेंगे पौदो में link निधान किस तरीके से होता है यह important question आप इसको पढ़ेंगे प्रात में उत्पादक पढ़ लेना primary production क्या होता है यह question sort में मिलेगा देखने को एक question यह जो question में आपको दिखा रहा हूँ यह भी most important है बाग की खतम करो पेपर बास हो गया यह इक पढ़ना है और यह है आपका प्रेद जीन उत्परीवरतन क्या होता है ठीक है आप इनको पढ़ेंगे in drugs जो mutation होता है इसको पढ़ेंगे ठीक है प्रेद जीन उत्परीवरतन इसको पढ़ेंगे और देखो अब आपको बता यह तो कोशन आपको जो रटने वाले अब इतने कोशन पर टिक लगा चुके है अब इतना तो आपको रटना है यह रटना करना पढ़ेगा गालीजी आप इतना कर लेता तो पास तो हो जाओगे अच्छे नमबर से लेकिन हमें टॉपर वनने के लिए थोड़ी सी मेहनत और करनी पड़ेगी मेहनत क्या है आपके एक बुक नोट्स गेस्ट पर में जो जो कोशन एक्स्टा आपको मिल रहा है जैसे मैं आपको बता दूँ एक दो कोशन आपको लगता है कि इंपोटेंट है तो पड़ सकते कोई लेकन इतना ही कोशन पढ़ लेते हैं अच्छे नंबर से पास हो जाओगे 85% यहीं से मिलेगा क पोई दिक्कत नहीं है जब भारों का पिरमिंड बहीं आपको देखने को मिलेगा तो पड़ेंगे एक कोशन यहां से बनता है खाद जाल फूर्ट यहां पूछ लेता है खाद जाल फूर्ट जो होता है खाद जालो खाद सरंकला यह दो कोशन है आप इसको पढ़ लेना करके कैम का बहुता है जानते होंगे जब फादे निक्ट फलकि कुछ बहुता है कोई पड़ेंगे ठाख़ सब्सक्री इतना अब कुछ यहां कुछ भी देखनी जबत नहीं पढ़एगी कुछ भी सोचने की जजूरत नहीं वड़ेगी और जैविक विकास हो से तो जैवे को विकास यह पढ़ लेना एक हो सके तो गलजी कंप्लेक्स यह दी आपके नोट्स बुक गैस्पिपर में पढ़ा है गलजी कंप्लेक्स के बारे में तो पढ़ सकते हैं बरना इसको छोड़ देना और वहीं बात की जाए मैंने कोस्का के बारे में दोखो कोस्का यह ब पढ़ लेते हो तो आप अच्छे नमबर से पास दो लेकिन टॉप करने के लिए हमें थोड़े तो मेहनत करनी पड़ेगी तो इतनी मेहनत कर लीजे कोई दिक्कत नहीं है कॉमेंट सेक्षन में आप बता देना कोई भी उनिवस्टी के स्टुडेंट है आपको प्रॉब्लम हो